तो स्क्रीन पे जो आपके सामने क्वेश्चन है इसको रीड कर लेते हैं अपन। Product of all positive real values of x satisfying the equation. इस इक्वेशन को सेटिस्फाई होने वाले जितने भी एक्स हैं उनको निकाल लो और उनकी जो वैल्यूज आएंगी उनका प्रोडक्ट बता दीजिए, है ना। JEE Advanced 2022 के पेपर टू का सवाल है। फिर से याद दिला देता हूं कि JEE Advanced वाले Logarithm का एक क्वेश्चन इंडिपेंडेंटली तो पूछते ही हैं और बाकी क्वेश्चंस में लॉग की प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल होता है। तो इंडिपेंडेंटली आप ये मान के चलो Logarithm का एक सवाल आना ही आना है। पिछले पंद्रह बीस सालों से ऐसा होता हुआ आया है मेरे दोस्तों। Logarithm से बहुत प्यार है जेईई वालों को, तो Logarithm के ऊपर आपकी पकड़ होनी चाहिए, मजबूत होना चाहिए Logarithm. और ये सवाल आगे मैं बता रहा हूं आपको, इससे पहले ये मान के चल रहा हूं कि आप इसको जरूर एक बार ट्राई करेंगे, ट्राई करने के बाद ही सोल्यूशन इसका देखना है, ठीक है। तो चलो यार करते हैं सॉल्व। तो यहां पे देखो सीन कुछ ऐसा दे रखा है कि x की पावर, ये सारी कहानी दे रखी है, ठीक है। This is equal to five की पावर माइनस सिक्सटीन, ठीक है। तो मैं क्या कर, कर दूं, take log both sides, take log both sides with base five, take log both sides with base five. Base five लेते हुए दोनों तरफ log ले लेंगे अपन। तो यहां पे जैसे ही मैंने log लिया ऐसे करके, है ना, यहां पे जैसे ही मैंने log लिया, ठीक है, तो ये जो चीज थी ये आगे आ जाएगी, है ना। पहले तो हमें ये बात समझनी होगी, ठीक है, राइट। ये जो टोपी है, टोपी भाई, जब x की पावर या टोपी है, टोपी, तो x की पावर टोपी का log लोगे आप, अगर आप x की पावर टोपी का log लोगे तो आपको पता है log की प्रॉपर्टी होती है कि टोपी आगे आ जाती है यहां पे। तो इस टोपी को पकड़ के आगे ले आऊंगा और log x with base five यहां बच जाएगा। तो ये जो टोपी है ये यहां पे आ जाएगी, ये जो टोपी है, ये टोपी जो है वो यहां पे आ जाएगी। टोपी आ गई आगे और यहां बच गया log x with base five, ठीक है। ये बात आपको समझ आ गई होगी, ओके जी, समझ आ गई, ठीक है। और यहां पे इसका जो है log ले लेंगे विद बेस फाइव, तो ये जो माइनस सिक्सटीन पावर है ये भी आगे आ जाएगी, ठीक है, बिल्कुल आ जाएगी। तो है ना, तो यहां पे कुल मिला के बात ऐसी हो गई, sixteen log x with base five की power three minus sixty eight log x with base five, ठीक है, into Log x with base five is equal to ये माइनस सिक्सटीन यहाँ पे आगे आ जाएगा। यहां तक बात समझ में आ गई? बिल्कुल समझ में आ गई। अब हम क्या करेंगे, log x with base five को t put कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, log x with base five को t put कर देंगे। तो मेरे दोस्त देखिए 16 t cube minus sixty eight t, 16 t cube minus sixty eight t into into t equal to minus sixteen, into t is equal to minus sixteen, ठीक है। तो यहां पे हो गया 16 t power four minus sixty eight t square, और इसको उधर लाएंगे तो प्लस सिक्सटीन इक्वल टू हो गया जीरो। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? यस सर, बात समझ में आ रही है सर। तो यहां पे आ, फोर से कैंसिल आउट कर दें तो ये four t power four seventeen t square plus four equal to zero, ऐसा कुछ सीन हो गया। बिल्कुल हो गया सर, बढ़िया हो गया सर। अब ये एक क्वाड्रेटिक जैसी फील देगा अगर टी स्क्वायर में देखोगे आप तो टी स्क्वायर का स्क्वायर है यहाँ पे, तो टी स्क्वायर में क्वाड्रेटिक वाली फील दे रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पे फोर टी की पावर फोर को मैंने एज it is लिख दिया और सेवनटीन को लिख दिया यहाँ पे sixteen t square minus t square ऐसे करके, है ना, minus sixteen t square minus t square, ये माइनस सेवनटीन टी स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो फैक्टराइज करने का प्रयास किया, फोर टी स्क्वायर यहाँ पे इन दोनों में कॉमन आ गया तो ये बच जाएगा यहाँ पे टी स्क्वायर माइनस फोर, और यहाँ पे मैंने माइनस वन को जैसे ही कॉमन ले लिया तो ये भी टी स्क्वायर माइनस फोर बचेगा, और टी स्क्वायर माइनस फोर को जैसे ही मैं कॉमन लेता हूं तो यहाँ four t square minus one मेरे पास बच जाएगा, और यहां से टी की वैल्यू निकालोगे तो एक आ गई टी की वैल्यू यहाँ पे root four, that is two minus two one by two and minus one by two, ठीक है। यहाँ पे चार वैल्यूज जो है मेरे को टी की मिल जाएंगी, ठीक है। कैसे मिलेंगी, है ना भाई, सीधी सी बात है ना, ये सब तो इजीली आप लिख ही सकते हो। यहां से आप देखो t square equal to four करोगे, यहां से t square equal to one by four आएगा तो टी की value minus one by two plus one by two, यहां से टी की वैल्यू माइनस टू और प्लस टू आ गई, ठीक है। तो टी मेरे पास आ चुका है, है ना। अब टी क्या है, टी बेसिकली मेरे पास है log x with base five. T क्या है, log x with base five. तो log x with base five की वैल्यूज मेरे पास है माइनस वन बाई टू है मेरे पास, माइनस टू है मेरे पास, वन बाई टू है मेरे पास, टू है। तो यहां से x की वैल्यू निकालोगे तो फाइव की power minus one by two है, मेरे पास फाइव की पावर माइनस टू है, मेरे पास फाइव की पावर वन बाई टू है, मेरे पास फाइव की पावर टू है। तो इसने कहा ये जितनी वैल्यूज आई हैं इन वैल्यूज का मेरे को क्या बता दो, प्रोडक्ट बता दो। यहां इसने कहा प्रोडक्ट बता दो, जितनी पॉजिटिव रियल वैल्यूज आई हैं एक्स की। तो एक्स की वैल्यूज आप देखिए सारी पॉजिटिव ही हैं, सारी रियल हैं, सारी पॉजिटिव हैं। तो अगर आप प्रोडक्ट देखोगे तो प्रोडक्ट करो आप, इन सबका मल्टीप्लीकेशन करो तो फाइव की पावर सबका मल्टीप्लीकेशन पे minus one by two minus two plus one by two plus two, तो कैंसिल आउट होकर के फाइव की पावर हो गई जीरो, प्रोडक्ट आ गया वन। ये मेरा प्रोडक्ट आ गया। तो मेरा जो प्रोडक्ट है, मेरा जो प्रोडक्ट है मेरे दोस्त, वो आ गया वन। तो यहां पे प्रोडक्ट आ गया वन। ये किस चीज का प्रोडक्ट आया है? ये उन सभी वैल्यूज का प्रोडक्ट आया है जो मेरी एक्स की वैल्यूज हैं और इसको सेटिस्फाई कर रही हैं। तो यहां पे अगर अपन एनालाइज करें, अगर एनालिसिस करें कॉन्सेप्ट्स का कि कॉन्सेप्ट कौन-कौन से यूज हुए, तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स का एनालिसिस करें, कॉन्सेप्ट कौन-कौन से मेरे यूज, यूज हुए हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो Logarithm की प्रॉपर्टीज यूज हुई हैं, Logarithm के जो स्किल्स हैं वो यूज हुए हैं, प्लस यहां पे मेरे पास एक इक्वेशन बनी है। तो हमें अलजबरा को देख के घबराना नहीं है, मैथमेटिक्स का सही स्टूडेंट वो है जो अलजबरा को देख के घबराए ना। तो यहां पे अगर अपन देखें तो एक टी स्क्वायर में क्वाड्रेटिक यहां बनी है, और बिल्कुल भी पेशेंस नहीं खोना है, पेपर में एकदम प्यार से इस सवाल को निकाल देना है, निकल जाएगा। अब की बार का जो पेपर था, मतलब 2022 का जो पेपर था, इसमें देखो पेशेंस जिनके पास था, जिनको ये था कि हाँ अपना सवाल बनाएंगे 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 हो जाएगा, बनाएंगे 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 हो जाएगा, पूरा पेपर मैंने देखा है। मैं पेपर को टफ नहीं बोलूंगा, क्योंकि जो नोट्स में हम करवाते हैं, जो शीट डीपीपी में हम करवाते हैं, बिल्कुल वहीं से पेपर था। बहुत मजा आया आपकी बार। तो है ना, लोग के स्किल्स यहाँ पे यूज हुए, है ना, बेसिक इक्वेशन सॉल्विंग यहाँ पे इस्तेमाल हुई, बेसिक इक्वेशन सॉल्विंग इस्तेमाल हुई, और यहाँ पे पेशेंस का इस्तेमाल हुआ है, पेशेंस का इस्तेमाल हुआ है। तो ये सारे स्किल्स हमारे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल हुए हैं। और इसी तरीके के प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स हैं उनमें से सवाल मैं आपके लिए लाता रहूंगा।